हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि BUY ON DIPS STRATEGY में आपको कैसे TRADE करना है। आपने बहुत जगह पे सुना होगा कि हमें यहाँ पे BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल करना है और हम अपने निफ्टी और बैंक निफ्टी के डेली एनालिसिस वीडियो में भी रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते रहते हैं कि आज आपको BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल करना था और इसके बेसिस पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं। तो actually BUY ON DIPS STRATEGY होता क्या है और यहाँ पे हमें कैसे TRADE करना है वो हम इस वीडियो में डिटेल से सीखने जा रहे हैं, क्योंकि इसको लेके अगर आपको कंफ्यूजन होगा तो आप डिप्स में सही जगह पे एंट्री नहीं कर सकते जहां पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता है, आप प्रॉफिट अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे। तो आपको कुछ मिस नहीं करना है। चलिए इसी कॉन्सेप्ट को सीखते हैं और समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका निफ्टी का आवरली चार्ट, यानी इसमें कोई भी टाइम फ्रेम में आप TRADE कर सकते हैं। आप 5 मिनट में कर सकते हैं, आप 15 मिनट टाइम फ्रेम में कर सकते हैं, 1 आवर में कर सकते हैं, 1 डे में कर सकते हैं। टाइम फ्रेम का कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। जिस भी टाइम फ्रेम में हमें डिप दिखे उस डिप में हम मार्केट में एंट्री कर सकते हैं अगर वो एंट्री करने वाला हुआ तो। जैसे कि यहाँ पे हम निफ्टी में देख सकते हैं आवरली चार्ट में, देखिए मार्केट आपका ऊपर जा रहा, ऊपर से फिर यहाँ पे डिप दिखाया, इस डिप में हम बाई कर सकते हैं और बाई करके हम प्रॉफिट बना सकते हैं। फिर मार्केट यहाँ से ऊपर गया, फिर छोटा सा डिप दिखाया, इस डिप में हम बाई करके प्रॉफिट बना सकते हैं। फिर ऊपर गया, फिर छोटा सा डिप दिखाया, यहाँ पे भी हम बाई करके प्रॉफिट बना सकते हैं। ऐसे ही हम रेगुलर बेसिस पे छोटा छोटा डिप में हम बाई करके प्रॉफिट बना सकते हैं। हर एक डिप में हम बाई करके प्रॉफिट बना सकते हैं। लेकिन यही BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल अगर हम यहाँ पे करते हैं, इस डिप में अगर हम यहाँ पे बाई करते हैं, प्राइस आपका नीचे गया, यहाँ पे आपका क्या होगा, आपका एसएल हिट होगा अगर आप यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेते हैं तो। वहीं यहाँ पे डिप दिखाया, फिर यहाँ पे अगर हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेते हैं, प्राइस आपका नीचे आया, यहाँ पे आपका एसएल हिट कर देगा। फिर अगर आप यहाँ पे कहीं पे एंट्री लेते हैं, फिर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, एसएल हिट होगा। यानी एक जगह अगर हम BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल करते हैं तो हमारा प्रॉफिट होते चलता है, लेकिन दूसरी जगह हमारा रेगुलर बेसिस पे एसएल हिट हो रहा है। मतलब यहाँ पे BUY ON DIPS जो स्ट्रेटजी है वो हमें अप्लाई नहीं करना, वो हमें यहाँ पे अवॉइड करना है। तो हमें कैसे पता चल रहा है कि यहाँ पे हमें BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल नहीं करना है, जबकि दूसरे एग्जाम्पल में हमें यहाँ पे BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल करना है। अब इसी को लेके लोगों के मन में कंफ्यूजन रहता है, डाउट रहता है, इसी डाउट को हम इस वीडियो में क्लियर करते हैं।
तो सबसे पहले आपको क्या आइडेंटिफाई करना रहता है, BUY ON DIPS STRATEGY का हम इस्तेमाल करते कब हैं और ये होता क्या है। जैसे कि आपको नाम से ही पता होगा, डिप्स, डिप्स मतलब क्या होता है, गिरावट। तो जब भी हमें हेल्दी गिरावट दिखे तो उस गिरावट में हम क्या करते हैं, बाई करने की कोशिश करते हैं, मार्केट में एंट्री करने की कोशिश करते हैं ताकि हमें लोअर प्राइस में एंट्री करने का मौका मिले और हम यहाँ से अच्छा खासा प्रॉफिट बना पाए। तो BUY ON DIPS STRATEGY क्या है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम इसका इस्तेमाल करते कब है, जब मार्केट आपका अप ट्रेंड में हो, यानी क्लियर कट अप ट्रेंड दिखे मार्केट में, और जब हमें वहां पे प्रॉफिट बुकिंग होता दिखे, यानी मार्केट में रिवर्सल नहीं आना चाहिए, डाउन ट्रेंड नहीं आना चाहिए, मार्केट हमेशा आपका अप ट्रेंड में ही रहना चाहिए। इसी अप ट्रेंड में छोटा-छोटा प्रॉफिट बुकिंग आता है, उसी प्रॉफिट बुकिंग को हम क्या बोलते हैं, डिप बोलते हैं, और उसी डिप में आपको एंट्री करने की कोशिश करना है। जैसा कि यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम निफ्टी के आवरली चार्ट पे ही हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, हम इस हाई इस हाई को ज्वाइन करके एक लाइन ड्रॉ कर दिए, ट्रेंड लाइन, इस लो और इस लो को ज्वाइन करके हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया, यानी इस पॉइंट पे हमारे पास ये ट्रेंड लाइन अवेलेबल है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके बाद प्राइस आपका यहाँ से ऊपर जा रहा, फिर छोटा सा डिप दिखाया है। अब ये डिप का ट्रेंड रिवर्सल है या फिर प्रॉफिट बुकिंग है, जब तक इस लाइन को ब्रेक नहीं करता है तब तक यहाँ पे हम क्या करेंगे, BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल करेंगे, यानी जो भी हमें गिरावट दिखेगा उस गिरावट में हम बाई करने की कोशिश करेंगे, मार्केट में एंट्री करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम लोअर लेवल पे मार्केट में एंट्री करेंगे, फिर मार्केट ऊपर जाएगा तो वहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे फिर यहाँ से प्राइस आपका ऊपर गया, फिर नीचे साइड की तरफ आया, फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, दोबारा एंट्री करने की कोशिश करेंगे। अगर हमने प्रॉफिट बुकिंग कर लिया तो यहाँ पे हम वापस से एंट्री करेंगे, अगर हमें एंट्री करने का मौका यहाँ पे नहीं मिला, अपॉर्चुनिटी मिस कर दिया, तो यहाँ पे हम एंट्री करेंगे। वैसे ही फिर से प्राइस आपका ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पे हमारे लिए एंट्री पॉइंट बनेगा, फिर प्राइस ऊपर गया, फिर यहाँ पे आया, फिर हमारे लिए यहाँ पे एंट्री पॉइंट बनेगा। और यहाँ पे आप एक और चीज़ गौर कर सकते हैं, आपका ये लो बना है, फिर इससे ऊपर अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन होता हुआ दिख रहा है, यानी जो भी लो बन रहा है प्रीवियस लो से ऊपर बन रहा है, और जो भी हाई बन रहा है, देखिए एक हाई यहाँ पे बना है, उससे ऊपर ये हाई बना, that means to higher high pattern का फॉर्मेशन यहाँ पे कंटिन्यू हमें देखने को मिल रहा है। तो जब कभी भी आपको हायर हाई और हायर लो पैटर्न दिखे, समझ जाना है कि ये आपका क्लियर कट अप ट्रेंड है, और जब तक दोनों में से कोई एक ब्रेक ना हो, आइदर हायर हाई ब्रेक हो जाए या फिर हायर लो ब्रेक हो जाए या फिर दोनों ब्रेक हो जाए, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, BUY ON DIPS को अवॉइड कर देंगे, फिर BUY ON DIPS हम यूज नहीं करेंगे। जब तक ये पैटर्न कंटिन्यू है तब तक हम BUY ON DIPS को यूज करते रहेंगे, तब तक हम इसके बेसिस पे मार्केट में हम एंट्री खोजते रहेंगे। और एंट्री किस तरफ लेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, हम ट्रेंड के साथ चलने की कोशिश करते रहेंगे। और यहाँ पे भी वही हुआ है, इधर आप पैरेलल चैनल ले लो या फिर आप हायर हाई और हायर लो पैटर्न देख लो, दोनों आपको सेम काम करता हुआ दिखेगा। तो कब आपको BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल करना समझ में आ गया। अब यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है हमारा बैंक निफ्टी का डेली चार्ट। अगर आप बैंक निफ्टी के डेली चार्ट को देखो तो यहाँ पे क्या कुछ हुआ, यहाँ पे अगर आप देखो तो एक पैरेलल चैनल का फॉर्मेशन किया है। यहाँ पे इस लो को ज्वाइन करते हुए और इस हाई को ज्वाइन करते हुए हमने ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। अब यहाँ पे देखिए कितनी दिनों से इसके अंदर मूव कर रहा, one two three four five six seven eight nine, लगभग नाइन और टेन ट्रेडिंग सेशन से इसी छोटा सा रेंज में बैंक निफ्टी मूव कर रहा है, जबकि बैंक निफ्टी और ज़्यादा वोलेटाइल होता है। मतलब इस रेंज में स्ट्रेंथ है, ये एक पावरफुल रेंज बनाया है। अब देखिए जैसे ही यहाँ पे हमारा ये ट्रेंड लाइन कंप्लीट हुआ, मार्केट यहाँ से डिप दिखाया है और डिप दिखा के इसके लोएस्ट पॉइंट के करीब आया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, छोटा सा एसएल हम यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। यानी यहाँ पे जो हमें डिप दिखा है इस डिप में हम एंट्री करेंगे किस तरफ, बाई साइड की तरफ। तो यहाँ पे हम BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल कर रहे हैं। क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल है और ये सपोर्ट लेवल ब्रेक होने के चांसेस कम है। अगर ब्रेक होता भी है तो मेरा नीचे छोटा सा ऐसे लगा हुआ, उससे मुझे बहुत कम नुकसान होगा, लेकिन अगर प्राइस यहाँ से रिवर्सल दिखाए जिसके चांसेस है तो हमें अच्छा खासा प्रॉफिट होगा, जैसे कि यहाँ पे हमें देखने को मिला है। तो यहाँ पे अगर हम रिस्क रिवॉर्ड की बात करें तो रिस्क आपका बहुत कम हो जाता है और रिवॉर्ड आपको लगभग तीन से चार गुना मिलता हुआ दिखता है। तो रिस्क रिवॉर्ड भी हमारे फेवर में है। तो यहाँ पे भी हम क्या कर सकते हैं, BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल कर सकते हैं जब प्राइस आपका अप ट्रेंड में ना हो, एक रेंज बाउंड मूव में भी हो और जहां पे रिस्क और रिवॉर्ड हमारे फेवर में मूव करता हुआ दिखे तो हम यहाँ पे TRADE कर सकते हैं। तो कब TRADE कर सकते हैं, जब मार्केट एक आपका रेंज में हो और रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में है तो, और दूसरा जब मार्केट आपका अप ट्रेंड में हो और आपका हायर हाई और हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन करे, इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, BUY ON DIPS STRATEGY का इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। ये कॉन्सेप्ट उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, बस इसका इंप्लीमेंटेशन में लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी और वो प्रॉब्लम हमने सॉल्व करने की कोशिश किया। अब कब हमें इसका इस्तेमाल नहीं करना। अब देखिए यहाँ पे भी इन्फोसिस के 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आए, प्राइस आपका यहाँ से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है और उसके बाद यहाँ से नीचे आने लग गया। अब हमें यहाँ पे नहीं पता है कि ये डिप दिखा रहा है या फिर यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, हमें रिवर्सल देखने को मिल रहा है। वैसे निगेटिव कैंडल का स्ट्रेंथ ज़्यादा, इससे भी हमें थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा, लेकिन फिर भी अगर हम बाई चांस ये जो डिप दिखाया है यहाँ पे हम एंट्री लेते हैं किस तरफ, बाई साइड की तरफ, तो हमें क्या देखना, हमें एक हायर हाई या फिर हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हमें यहाँ पे देखना है। अब यहाँ पे आपका लो था, इससे ऊपर ये लो बना दिया, दैट मीन्स तो एक हायर लो पैटर्न का तो फॉर्मेशन यहाँ पे कंटिन्यू कर दिया। लेकिन यहाँ पे जो प्राइस जाना चाहिए इस हाई से ऊपर निकलना चाहिए, तभी यहाँ पे हमें हायर हाई देखने को मिलेगा। लेकिन क्या हुआ, प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया, यहाँ से नीचे आने लग गया, मतलब हायर हाई पैटर्न कंटिन्यू नहीं कर रहा। अब जैसे हमने देखा कि हायर हाई पैटर्न कंटिन्यू कर नहीं कर रहा, दैट मीन्स टू ये आपका अप ट्रेंड तो नहीं है, इतना तो हमें क्लियर समझ में आ गया। अब अप ट्रेंड नहीं है तो हम BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम जिस भी लेवल पे एंट्री लिए हैं, चाहे यहाँ पे मुझे कॉस्ट टू कॉस्ट दिखे या थोड़ा बहुत नुकसान दिखे, हम डायरेक्ट यहाँ से मार्केट से एग्जिट लेंगे, यानी मार्केट से बाहर निकलेंगे। यानी यहाँ पे हमने मार्केट में एंट्री करके पता लगा लिया कि ये BUY ON DIPS STRATEGY नहीं है, यहाँ पे हायर हाई नहीं दिख रहा। फिर हमने क्या देखा कि जो हमारा एसएल था, ये हमारा एसएल बन जाता, उस एसएल को इसने आसानी से हिट कर दिया है। अब उसके बाद वापस से प्राइस आपका डिप लिया, फिर से आपका हाई बना है, लेकिन जो हाई बना है प्रीवियस हाई से नीचे, दैट मीन्स तो यहाँ पे लोअर हाई और लोअर लो पैटर्न का कंटिन्यूएशन देखने को मिल रहा है। और लोअर हाई और लोअर लो पैटर्न हमें कब दिखता है, ये हमें दिखता है डाउन ट्रेंड में। और जब भी आपका डाउन ट्रेंड हो तो यहाँ पे आपको सेल ऑन राइज स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करना है। और सेल ऑन राइज स्ट्रेटजी का इस्तेमाल हमें कैसे करना है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। इस वीडियो में आपने समझ में आ गया कि कब हमें BUY ON DIPS STRATEGY का इस्तेमाल करना है और कब हमें इसको अवॉइड करना है। यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस और डिटेल से सीखना है, उसके बारे में और आपको स्टडी करना है, तो उसके लिए हमने कोर्स डिजाइन किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और वहाँ पे आपको टेक्निकल एनालिसिस के अलावा फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी डिटेल से बताया गया। और हमने वहाँ पे इस तरीके से बताया कि आप एज अ इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं, आप स्टॉक मार्केट में अपना कैरियर भी बना सकते हैं। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट करें, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। सो, उम्मीद करते हैं जो टॉपिक के ऊपर हमने बात किया क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।